नमस्कार दोस्तों, आज एक और खास विषय पर वीडियो लेकर के आपके बीच में आए हैं। जैसा कि आपने टाइटल देख लिया होगा, इस वीडियो में बात करने वाला हूं यदि चुनाव में धांधली हो जाए, गड़बड़ हो जाए तो क्या करना चाहिए। और खासकर से ग्राम स्तर के चुनाव में, बीडीसी मेंबर के चुनाव में, जिला पंचायत में जहां पर बैलेट पेपर से वोटिंग हो रही है, वहां पर काउंटिंग में गड़बड़ की संभावना बहुत ज्यादा होती है। और वो गड़बड़ कैसे पकड़ें, गड़बड़ हुई है कि नहीं है, और अगर हुई है तो फिर क्या करना चाहिए, क्या एक्शन लिया जाए। क्योंकि अभी कई जगह के नतीजे आए हैं और लोग बहुत परेशान हो रहे हैं। रेगुलरली फोन कॉल्स आ रही हैं, हमारी टीम अटेंड कर रही है, लोग परेशान हैं। लोग कह रहे हैं सर मेरे यहाँ धांधली हुई है, मेरे यहाँ गड़बड़ हुई है काउंटिंग में, मैं जीत रहा था, मुझे हरा दिया गया है, ऐसे व्यक्ति को जिता दिया गया जिसकी जीत की संभावना नहीं थी, यहाँ पर जहां कांटे की टक्कर थी वहां किसी और को हरा दिया गया, किसी और को जिता दिया गया। अब अब हम क्या कर सकते हैं ऐसे केस में? तो दोस्तों मैं गाइड करने की कोशिश करता हूं क्योंकि संगीन मामला भी है, लेकिन आरोप लगा देना और किसी का अपराध साबित हो जाना दोनों में अंतर होता है। आप यदि आरोप लगा रहे हैं तो आपके पास कोई ना कोई प्रूफ भी होना चाहिए, क्योंकि चुनाव में धांधली का आरोप बहुत बड़ा आरोप है। यदि यदि आपके पास कोई ऑथेंटिक प्रूफ नहीं है तो आरोप मत लगाइए, और यदि प्रूफ है तो आरोप भी लगाइए और फिर उसको साबित भी करेंगे, और जब साबित करेंगे तो हो सकता है आपकी फिर में नतीजा आए। और यदि आप उम्मीदवार नहीं भी है और आपको पता चला है गड़बड़ हुई है, धांधली हुई है, तो भी आपका फर्ज बनता है डेमोक्रेसी को बचाने के लिए आपको आगे आना चाहिए और आपको प्रूफ सामने रखने चाहिए। मैं इस वीडियो बताने की कोशिश करता हूं किस किस तरह से धांधली होती है अमूमन काउंटिंग के समय पर, और कैसे फिर करना क्या अगर पता चल जाए धांधली हुई है और अगर हमारे पास कोई प्रूफ है तो। सबसे पहली चीज तो काउंटिंग का जो अंतर है वो तो जो हमारे बूथ एजेंट हैं या इलेक्शन एजेंट हैं वो बता देंगे कि अगर उन्हें लग रहा है कि वोट में अंतर है, जितना वोट पड़ा था और जितना वो काउंटिंग के समय पर है उनमें अंतर है। बैलेट पेपर काउंटिंग के समय मान लीजिए वोटिंग के समय 400 लोगों ने वोट किया था और काउंटिंग में निकले हैं 380, यानी 20 वोट गायब है, या उल्टा है 380 वोट पड़े थे 400 निकले हैं तो इसका मतलब 20 वोट एक्स्ट्रा हो गए। तो अगर कहीं पर बूथ पर पड़ने वाले वोट और काउंट हुए वोट में अंतर है तो इसका मतलब ये तो एक इंडिकेशन है कि यहां गड़बड़ हुई है, धांधली हुई है। दूसरा इंडिकेशन क्या हो सकता है, काउंटिंग में गड़बड़ की जा रही है। काउंटिंग में गड़बड़ मतलब जो काउंटिंग ऑफिसर्स होते हैं वहां पर वो कोशिश करते हैं कि जो वैलिड वोट है उसको इनवैलिड वोट डिक्लेयर कर दें, या इनवैलिड वोट को वैलिड वोट में कंसिडर कर दें, या किसी उम्मीदवार के वोट दोबारा गिन दिए जाएं और उसके सामने सामने वाले के कम कर दिए जाएं, टोटलिंग में मिस्टेक कर दी जाए। इस तरह की छोटी मोटी गलतियां की जाती हैं। दो चार पांच वोट, हर सौ में दो चार पांच वोट में गड़बड़ की जाती है, खासकर से जहां बैलेट से वोटिंग हो रही होती है। थोड़ा सा कहते हैं ना, निगाह हटी दुर्घटना घटी, तो वहां पर थोड़ा सा भी अलर्टनेस की कमी होती है तो ये गड़बड़ की जाती है। और अगर ऐसी गड़बड़ हुई है तो इसका मतलब यहां धांधली की संभावना है। तीसरा होता है प्रशासन, पुलिस वाले लोग। पुलिस वाले लोग कई बार कमरा बंद कर देते हैं जहां काउंटिंग हो रही होती है, काउंटिंग एजेंट को बाहर निकाल देते हैं, वहां जानबूझ करके माहौल थोड़ा गर्मा गर्मी का बना देते हैं और उस गर्मा गर्मी के बीच में तो लोगों का ध्यान हट जाता है और ध्यान हटने में वो गड़बड़ कराते हैं पुलिस वाले मिलकर के।
ये ये अगर ऐसा कुछ हो रहा है और इसका कोई प्रूफ है, अगर आपके पास काउंटिंग में डिफरेंस का प्रूफ है, वो तो इजीली मिल जाएगा, क्योंकि आपके इलेक्शन एजेंट के पास जो नंबर होंगे और जो काउंटिंग में नंबर है उनमें अगर गैप है तो इसका मतलब यहाँ गड़बड़ है, धांधली हुई है। और अगर आ, कोई हमारे पास वीडियो रिकॉर्डिंग है या कोई ऐसी ऑडियो रिकॉर्डिंग है जहाँ पर काउंटिंग ऑफिसर गड़बड़ कर रहे हैं या वहाँ का कोई ऐसा प्रूफ है हमारे पास जिससे पता चले यहाँ गड़बड़ हुई है, तो ये भी एक प्रूफ होता है, क्योंकि आजकल सब जगह वीडियो रिकॉर्डिंग के रूप में, काउंटिंग के रूप में वीडियो भी रिकॉर्ड होती है, तो वो भी चेक किया जा सकता है। ऐसी अगर पुलिस वालों ने कोई कहीं गड़बड़ की है, किसी की फेवर में काम किया है या किसी के खिलाफ काम किया है, उसका भी कोई प्रूफ अगर आपके पास है, कोई वीडियो के रूप में, किसी भी रूप में, तो ये भी एक वैलिड रीज़न होता है कि यहाँ गड़बड़ हुई है, धांधली हुई है, माना जा सकता है। लेकिन अब ये सवाल है कि धांधली हुई है पता चल गया, अब करें क्या? तो चार पांच विकल्प मैं बताने की कोशिश करता हूं जो हम कर सकते हैं। पहला विकल्प तो यह है कि आप रिकाउंटिंग की मांग कर सकते हैं। जी हाँ, उम्मीदवार के पास ये विकल्प हमेशा रहता है। और कई लोगों को गलतफहमी होती है कि चुनाव के समय पर तुरंत ही हमें रिकाउंटिंग बोलने, नहीं, आप रिकाउंटिंग एक हफ्ते बाद भी बोल सकते हैं अगर आपको लग रहा है, लेकिन आपके पास ऑथेंटिक प्रूफ होना चाहिए। तीनों में से कोई कैटेगरी का या चौथी पांचवी कोई भी, जिस तरह की भी धांधली है, आपके पास कोई ऑथेंटिक प्रूफ है अगर, तो आप रिकाउंटिंग की मांग करने का अधिकार रखते हैं। आप रिकाउंटिंग के बारे में बोलिए, और अगर रिकाउंटिंग नहीं कराई जाती है तो आप इसके खिलाफ में अदालत में भी जा सकते हैं, आगे भी एक्शन ले सकते हैं। रिकाउंटिंग आपका अधिकार है, वहां रिटर्निंग ऑफिसर को, काउंटिंग ऑफिसर को रिकाउंटिंग करानी चाहिए। तो पहला विकल्प तो आपके पास रिकाउंटिंग का है। दूसरा, जो इलेक्शन बॉडी है उसकी शिकायत कर सकते हैं, किससे? मजिस्ट्रेट से। जी हाँ, डीएम के यहाँ, एसडीएम के यहाँ आप शिकायत कर सकते हैं। वहां जाकर के शिकायत करिए कि काउंटिंग बॉडी जो आई थी, काउंटिंग टीम जो आई थी, उसने गड़बड़ की है, या पुलिस वाले जो थे उन्होंने गड़बड़ की है, या ये वोटिंग में मिसमैच हो रहा है काउंटिंग में, इस मिसमैच के प्रूफ के साथ, या वहां अगर पुलिस वालों ने या प्रशासन ने गड़बड़ की तो उनके प्रूफ के साथ जाकर के मजिस्ट्रेट के यहाँ, एसडीएम के यहाँ या डीएम के यहाँ पर जाकर के कंप्लेंट करिए, रिटर्न में विद प्रूफ जाइए, ताकि पता चले कि हाँ आपके पास कोई ऑथेंटिक प्रूफ है, आप जो एलिगेशन लगा रहे हैं, आरोप लगा रहे हैं, वो आरोप साबित किए जा सकते हैं। क्योंकि जैसे मैंने कहा कि अपराध को साबित करना पड़ेगा, आरोपी और अपराधी में अंतर होता है, और आप इतना बड़ा आरोप लगा रहे हैं तो बिना प्रूफ के आरोप मत लगाइएगा, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगी। सिर्फ बोलने से नहीं कि चुनाव में धांधली हुई है, ये बहुत बड़ा आरोप है, बहुत संगीन आरोप है और बहुत संगीन मामला भी है। क्योंकि अगर धांधली हुई है तो इसका मतलब डेमोक्रेसी का कोई औचित्य नहीं रह जाता है कि अगर एक वोट की भी गड़बड़ हुई है तो। तो तीसरा तरीका क्या हो सकता है? प्रशासन, पुलिस प्रशासन की भी शिकायत कर सकते हैं आप, पुलिस के पुलिस के आधा आला अधिकारियों से, आप ऊपर कमिश्नर से बोल सकते हैं, सीओ से बोल सकते हैं, एसपी एसएसपी के ऑफिस में जाकर के बोल सकते हैं, जहां आपको लगे शिकायत करनी चाहिए अगर पुलिस वाले गड़बड़ कर रहे हैं उस समय पर या उसके बाद भी कि पुलिस वालों ने यहाँ गड़बड़ की और उसका कोई प्रूफ आपके पास है कि यहाँ ये गड़बड़ इस तरह से हुई, यहाँ एडमिनिस्ट्रेशन के साथ मिलकर के इन लोगों ने इसको हराने का काम किया, इसकी फेवर में काम किया, तो उसकी शिकायत भी आप पुलिस प्रशासन की भी शिकायत कर सकते हैं, पुलिस के आला अधिकारियों से भी कर सकते हैं, डीएम से तो कर ही सकते हैं।
आप कोर्ट भी जा सकते हैं, जैसे मैंने कहा कि अगर रिकाउंटिंग नहीं हो रही है, पुलिस वाले एक्शन नहीं ले रहे हैं, डीएम साहब एक्शन नहीं ले रहे हैं, तो आपके पास कोर्ट भी जाने का विकल्प है। और आपने सुना होगा कई जगह पर लोग कोर्ट में चले गए, वहां पर चुनाव की प्रक्रिया को पूरा दोबारा से रिकाउंटिंग कराई गई, पूरा प्रोसेस देखा गया और फिर जो लोग इसमें इन्वॉल्व थे उनके ऊपर कड़ी कार्रवाई हुई, एक्शन भी लिया गया और जो व्यक्ति विजेता थे उनको विजे, विजेता डिक्लेयर कर दिया गया था, उनको हटाया गया और जिनको हारा हुआ डिक्लेयर किया गया था उनको विजेता डिक्लेयर किया गया। तो कई बार ऐसा होता है, आप कोर्ट जा सकते हैं, आपके पास कोर्ट जाने का भी अधिकार है। लेकिन जैसे मैंने पहले कहा शुरुआत में वही बात कहूंगा, आपके पास इस आरोप का जो आरोप लगा रहे हैं उस आरोप को सपोर्ट करने के लिए कोई सब्सटेंशियल एविडेंस होना चाहिए, कोई ऐसा जो प्रूफ हो जो साबित कर सके कि जो आप बात कह रहे हैं वो सच है। एक पांचवा विकल्प तो है ही, सबसे बड़ी अदालत, जनता की अदालत, जनता के बीच में जाइए, अपनी टीम को लेकर के आप लोग जाइए और जनता में जाकर के अपनी बात रखिए कि क्यों आपको लगता है धांधली हुई है, क्या-क्या आपके पास प्रूफ है, और फिर अगली बार के लिए अपने लिए माहौल तैयार करिए, उस उम्मीदवार के खिलाफ माहौल तैयार करिए, क्योंकि जो व्यक्ति गड़बड़ी के बाद चुनाव जीता है, क्या पूरी पूरी संभावना नहीं है कि वो जो पैसा आएगा उसके साथ भी गड़बड़ करेगा, वो क्या क्षेत्र के साथ न्याय करेगा, क्या वो अपने हित के लिए नहीं सोचेगा, क्या वो क्षेत्र के लिए काम कर पाएगा, क्या वो वफादार या ईमानदार रह पाएगा। आप ये बात जनता के सामने रख सकते हैं, क्योंकि जनता से बड़ी अदालत कोई अदालत नहीं है। लेकिन फिर भी जैसे मैंने शुरुआत में कहा, मैं फिर कहूंगा, यह आरोप बहुत संगीन आरोप है। यदि आपके पास कोई प्रूफ हो तो ही आरोप लगाइए, वरना लोगों का डेमोक्रेटिक प्रोसेस से भरोसा उठ जाएगा। यदि लोगों का चुनाव से ही भरोसा उठ जाएगा तो फिर इस सब का चुनाव का इसका कोई औचित्य नहीं रह जाएगा। और खासकर से जहां बैलेट पेपर से वोटिंग हो रही है वहां पर तो बहुत ज़्यादा ऐसे आरोप लग रहे हैं। लेकिन आरोपों के लिए जब तक आपके पास कोई प्रूफ ना हो आरोप मत लगाइए, और अगर प्रूफ है तो जाइए, एक्शन लीजिए, किसी ना किसी स्तर पर काम होगा। कम से कम आपको इस बहाने ये तो पता चलेगा कि अगर कभी गड़बड़ हो जाए तो मुझे क्या-क्या करना चाहिए। जो उम्मीदवार है वो भी कर सकते हैं, उम्मीदवार के सपोर्टर भी कर सकते हैं, आम जनता भी कर सकते हैं। अगर उसको भी लग रहा है कि कहीं पर गड़बड़ हुई है तो उस गड़बड़ी के खिलाफ आवाज उठाना हमारा नैतिक कर्तव्य बनता है, हमारा मौलिक कर्तव्य बनता है, हमारी जिम्मेदारी बनती है कि हम उसके खिलाफ आवाज उठाएं। मैंने कोशिश की इस वीडियो में आपको गाइड करने की क्या-क्या विकल्प आपके पास हैं, कैसे आपको पता चलेगा कि गड़बड़ हो रहा है, धांधली हो रही है चुनाव में, और कैसे उस धांधली को रोकने के लिए प्रयास किए जा सकते हैं। आज के लिए इतना ही, आगे किसी और विषय पर बात करेंगे। आप कमेंट में जरूर लिखिएगा यदि आपके पास कोई सब्सटेंशियल एविडेंस है, कोई प्रूफ है, या कहीं आपको लग रहा है धांधली हो तो उसके बारे में जानकारी दीजिए। हमारी टीम भी उसमें आपकी मदद करेगी, हमारी लीगल टीम भी उसमें एक्शन लेने की कोशिश करेगी, हम लोग भी आपको गाइड करेंगे। कोई और सवाल है, कुछ और पूछना चाहें तो डायरेक्ट मुझसे बात कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर मिल जाएगा, डायरेक्ट पाँच दस मिनट बात करनी हो, वन टू वन बात कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही, आगे किसी और विषय पर बात करेंगे। आपके उज्जवल राजनीतिक भविष्य के लिए हार्दिक शुभकामनाएं। जय हिंद, जय भारत।